जैसा कि आप जानते हैं, भारत अब make in india के तहत बड़े बड़े फैसले लेने में लगा है, जिसमें एक फैसला हाल ही में हीरो मोटर की तरफ से लिया गया है, जिसको लेकर एक बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। दरअसल पिछले साल की ही बात है, जहां हीरो मोटर्स की ई साइकिल में आयातित मोटर का ही इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब हीरो मोटर ने एक बड़ा फैसला लेते हुए यामाहा के साथ एक जॉइंट वेंचर को अंजाम दे दिया है, जिसमें अब ये सारी मोटर हीरो यामाहा के साथ मिलकर भारत में ही मैन्युफैक्चरिंग करेगा, जिसके लिए फैक्ट्री भी लुधियाना में पूरी तरह से तैयार हो चुकी है, जो कि प्रोडक्शन के लिए भी पूरी तरह से तैयार है। वहीं HYM drive system, जो कि इस JV का नया नाम होगा, उसने शुक्रवार को लुधियाना पंजाब में Hero E Cycle Valley में इलेक्ट्रिक ड्राइव इकाइयों के लिए अपनी विनिर्माण सुविधा शुरू करने की घोषणा की है। बता दें कि Hero E Cycle Valley एक इंटीग्रेटेड और हाई एंड प्लांट है, जो वैश्विक बाजार के लिए प्रीमियम पुश बाइक बनाती है। वहीं भारत में अब विश्व स्तरीय ई साइकिल बनाई जाएगी, जो भारत के साथ ही साथ दुनिया की ज़रूरतों को पूरा करेगी। वहीं बात करें यूरोपीय मार्केट की, तो ई साइकिल बाजार एक दशक से अधिक समय से 2 अंक में बढ़ रहा है, जो कि एक सकारात्मक संकेत है। वहीं लुधियाना में निर्माण इकाई की स्थापना ने कंपनी को वैश्विक बाजार के लिए भारत में पहली पूरी तरह से एकीकृत कंपनी बनने की अपनी महत्वाकांक्षा को पूरा करने में बहुत ही करीब ला दिया है। वहीं भविष्य की ज़रूरतों को देखते हुए हीरो मोटर्स 2023 में एक तकनीकी केंद्र भी स्थापित करने की योजना बना रही है, ताकि पूर्ण इलेक्ट्रिक ड्राइव यूनिटों को डिज़ाइन किया जा सके, जिसमें HYM से motor, battery, controller, charger, display, sensor जैसे अन्य कंपोनेंट शामिल होंगे। वहीं HYM ने कहा है कि वह अगले साल की पहली तिमाही से फेज़ 1 में 3 लाख मोटर प्रति वर्ष क्षमता के साथ उत्पादन शुरू करेगी और फिर आने वाले वक्त में इसकी क्षमता में विस्तार करने की योजना है, जो कि फेज़ 2 होगा, जिसमें 1 मिलियन मोटर प्रति वर्ष के साथ आगे बढ़ने की योजना है। इससे आप समझ सकते होंगे, हीरो मोटर ने शुरुआत भले ही भारत में की है, पर इसके परिणाम आपको दुनिया के देशों में देखने को मिलेंगे।